सुप्रभात दोस्तों, यहाँ पर अभी स्मार्टफोन लॉन्चेस थोड़े कम हुए, तो इस खुशी में हम लोग अभी आउटडोर चल रहे हैं और एक अच्छी सी वीडियो आपके लिए कुछ डिफरेंट सा प्लान कर रहे हैं।
कंचा कंटेंट।
हर्षित कंचे खेलने बंद नहीं हुए अभी। बाय the way phone की वीडियो भी अच्छी होती है, लेकिन हम लोग आज ये ट्राई करेंगे। जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। डे टू डे लाइफ में भाई फोन के अंदर काफी कुछ एक्सपीरियंस किया जाता है, गेमिंग, कैमरा, उसके बाद काफी सारी वीडियो देते हैं आपको। लेकिन क्या मतलब काफी सारे लोग इसका यूज करते होंगे कार प्ले, iOS का फीचर है, और दूसरी तरफ android वाला जो है ना Android Auto, वो एक android फीचर है। यानी कि हमें इस वीडियो के लिए चाहिए एक आईफोन और साथ में हमें चाहिए एक android फोन जो कि कोई भी हो सकता है, और साथ में हमें चाहिए एक कार। तो तीनों मिलके बन जाएंगे Android Auto CarPlay. I am sure आप में से काफी सारे लोगों के पास कार होगी, नहीं है तो कोई बात नहीं, आ जाएगी। या फिर तीसरे वो लोग जो कि मतलब कार एक्सपीरियंस नहीं करना चाहते बट कुछ आपको नया सीखने को मिलेगा।
Would you like me to compose a new message or make a call?
और उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगी तो आप सब्सक्राइब करेंगे जरूर। हम लोग जिस कार में एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं ये है जीप कंपास, और ये इस टाइम अगर आप देखोगे तो ये कार प्ले कनेक्ट हो रखा, मतलब iOS वाला, Apple वाला। यानी कि मैं इस फीचर को अलग यूज कर सकता हूँ, यहाँ पे फोन को अलग यूज कर सकता हूँ, दोनों android और Apple दोनों के साथ ऐसे ही होता है। और इस समय बिना वायर के कनेक्टेड है, मतलब ये वायरलेस features के साथ आती है कार, यानी कि वायरलेस कार प्ले। मैं चाहूँ तो इसको वायर के साथ भी कनेक्ट कर सकता हूँ, लेटेंसी कम मिलेगी। वायर का फायदा ये है कि भाई आपका फोन चार्ज भी होता रहता है और आपका यूज भी होता रहता है, और साथ में ये features आपको कार टू कार डिफरेंट मिल सकता है, जैसे डिस्प्ले का एक्सपीरियंस, टच का एक्सपीरियंस, वो सब अलग देखने को मिल सकता है। मिल सकता नहीं, एक्चुअली मिलता है। और कुछ प्रीमियम कार्स भी अगर बात करें, मिड रेंज प्रीमियम, जैसे कि X U V seven double O, जिस प्राइस पॉइंट पे आती है उसके अंदर अभी तक कार प्ले फीचर आया ही नहीं है। पहले वीडियो का टाइटल होने वाला था Android Auto और कार प्ले, लेकिन जब इनको कंपेयर करो तो इन दोनों को कंपेरिजन ही नहीं बनता, because यहाँ पे भाई Android Auto इतना पीछे है कार प्ले के कंपेरिजन में। और जो इस चैनल से जुड़े हुए, मैं कोई भाई ऐसे Apple फैन बॉय नहीं हूँ, आप जानते हो, बट जो चीज बेटर है वो बेटर ही होती है। तो ये वीडियो का टाइटल चेंज हो जाएगा। तो पेटी बांध लिया जाए, चलते हैं नए सफर पे।
Subscribe to Gyan Therapy.
तो इन फीचर का यूज करने के लिए बस आपके फोन का ब्लूटूथ ऑन होना चाहिए, ये कनेक्ट हो जाता है। और टेम्पर्ड आप इग्नोर कर सकते हैं बिकॉज ये आम बातें हैं, टेम्पर्ड का टूटना। ऐसा नहीं कि हम यूट्यूबर्स लोगों का टेम्पर्ड नहीं टूटता। सबसे पहले यूआई जो इंफोटेनमेंट सिस्टम में आपको दिखाई देगा, तो आपको iOS के साथ कुछ ऐसा यूआई देखने को मिलता है, जैसे आईफोन के आइकन्स होते हैं ना कुछ हद तक वैसे वैसे यहाँ पर आपको शो होंगे। और ये सारी एप्लीकेशन नहीं आती इसके अंदर भाई जो सपोर्ट करता है। म्यूजिक की कोई भी आ जाएगी, फॉर एग्जाम्पल हमारा यूट्यूब, स्पॉटिफाई या फिर इनके खुद का Apple म्यूजिक। और उसी के साथ यहाँ पर व्हाट्सएप, टेलीग्राम यानी कि सोशल मीडिया वाली चीजें भी दिखा देता है, जहाँ पे आप चैट कर सकते हो, Facebook, Instagram नहीं। और ये गूगल टीम, तो कुछ ऐसा दिखता है। और वहीं पे अगर आप android के साथ कनेक्ट करते हैं तो ये कुछ इस तरीके से दिखता है। यहाँ अगर आप देखोगे यहाँ के जो आइकन्स है, सेम डिस्प्ले का एक्सपीरियंस Android Auto के साथ अगर आप देखोगे तो ऐसा लगता है भाई डिस्प्ले का एक्सपीरियंस ही डाउन हो गया, बिकॉज यही आइकन्स, यही डिस्प्ले भाई कार प्ले के साथ ज्यादा स्मूथ और ज्यादा बेटर दिखता है। और वही चीज आपको Android Auto में थोड़ा ओल्ड डिजाइन का समटाइम्स इतना स्मूथ भी नहीं होता, यूआई ज्यादा लैगी फील कराता है। यानी कि पहला डिफरेंस बेटर यूआई दिखता है हमारे पास कार प्ले के साथ। सेकंड डिफरेंस भाई स्मूथनेस भी बेटर फील कराता है CarPlay compare to Android Auto के।
तीसरा डिफरेंस जो यूआई खुद में ही है ना, वो बेटर है। जैसे फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे कोई भी चीज ओपन करते हो और वापस आपको जाना है तो जस्ट ये एक बटन बना हुआ है, यहाँ पे टैप किया तो आप वापस चले जाते हो। ये तीन एप्लीकेशन आप देख रहे हो रिसेंट एप्लीकेशन है। इवन सेटिंग में जाने के बाद अगर आप वॉलपेपर ऑप्शन में जाते हैं, भाई वॉलपेपर तो दोनों में अप्लाई कर सकते हैं, बट यहाँ पे जो वॉलपेपर है ना उसके कलर जो है ना ऑटोमेटिक थोड़े ज़्यादा पॉप होके आते हैं, ज़्यादा बेटर लगते हैं। यही चीज़ मैं android में दिखाता हूँ अभी आपको, डिवाइस मैनेजर में आपको दिखाता है कौन कौन से डिवाइस आपने कनेक्ट किए हुए हैं। एक और चीज़ अगर आपके मन में आ रहा है, जैसे नथिंग में क्लीन यूआई है, वन प्लस में अलग यूआई है, सैमसंग में वन यूआई है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि कार प्ले कनेक्ट करने के बाद अलग अलग शो करेगा। इस डिस्प्ले के साथ ऐसा ही दिखाई देगा, फर्क नहीं पड़ता आपके पास डेढ़ लाख का फोन है, पचास हजार का फोन है या बीस हजार का फोन है। सो यहाँ से मैं स्विच कर रहा हूँ, ये भी वायरलेस ही कनेक्टेड है। और ये वॉलपेपर चाहे आईफोन हो चाहे हो आपका android, इसके अंदर फिक्स होता है। देखो ये थोड़े से ओल्ड डिजाइन वाले वॉलपेपर आते हैं सारे इसमें ना, मतलब ज्यादा ऐसे एडवांस से होने चाहिए थोड़े वॉलपेपर जो डिस्प्ले को पॉप करके आए, ऐसे ओल्ड टाइम के लगते हैं, तो इस वजह से थोड़ा पुराना लगता है। Apple में यहाँ पे होम बटन आने के लिए था, यहाँ पे इस तरफ दे रखा है एक, तो ये साइड में यहाँ कोई रिसेंट एप्लीकेशन जैसा ऑप्शन देखने को नहीं मिलता, या फिर कस्टमाइज कर सकते हो आप। बेसिकली आप चाहते हो कि क्या शो कराना है क्या शो नहीं कराना, यहाँ से ऊपर नीचे कर सकते हो चीजों को, ऐसे ही आईफोन में कर सकते हो। और साथ में आपका फोन वाला ऑप्शन आ जाएगा, चाहे Apple हो चाहे android, नंबर डायल कर सकते हो आप यहाँ पर, या फिर मतलब कमांड देके इसको कॉल लगा सकते हो। जैसे डिपेंड कौन से कार में कैसे दे रखा है, जैसे यहाँ पे मैं टैप करता हूँ तो यहाँ पे देखो गूगल असिस्टेंट एक्टिवेट हो जाता है, Apple में सीरी एक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ पे जैसे मैं कहता हूँ कॉल हर्षित, तो यहाँ से इस तरीके से कॉल कर सकते हो हर्षित।
Calling Harshit.
इधर देखो बड़े अच्छे रिंगटोन लगा रखे तुमने, तुमसे ही तुमसे ही तेरा पितूर लगाओ।
मैं मैंने अरे वो ऐसी लगा दी थी मैंने।
और अगर आपके मन में आ रहा है व्हाट्सएप कैसे कंट्रोल होता है, तो यहाँ पर भाई व्हाट्सएप आपको ओपन करना होगा। अब यहाँ मैं थोड़ा ब्लर कर दूंगा because message है अपने। जैसे देखो लेटेस्ट मैसेज पे टैप करूंगा
Dear Rakesh, thank you for shopping with us.
तो इस तरह से ये रीड करके सुनाने लग जाएगा। Same with Apple, same with Android. अब जैसे मुझे न्यू बंदे को व्हाट्सएप मैसेज करना तो यहाँ न्यू पे टैप करेंगे,
Who do you want to message?
Harshit,
What's the message?
how are you Harshit, yes.
Ready to send it? Sending your message.
तो ये हर्षित के फोन में मैसेज चला गया। ये चीज Apple और android दोनों में सेम काम करेगा। आप टाइप नहीं कर सकते, कहीं आप सोचो टाइप करके मैसेज भेज पाओगे। हाँ, गूगल में जाके आप लोकेशन वगैरह के लिए टाइप भी कर सकते हो या फिर बोल भी सकते हो। नेक्स्ट डिफरेंस यहाँ पे भाई एक्सपीरियंस में ऐड होता है, छोटा सा पॉइंट है। जैसे Android Auto में देखेंगे वाई टी म्यूजिक है ना, वाई टी म्यूजिक में अगर आप कोई भी म्यूजिक अगर प्ले करते हैं फॉर एग्जाम्पल यहाँ से, राइट, यहाँ से आप फॉरवर्ड नहीं कर सकते भाई म्यूजिक को, कुछ भी कर लो तो ये दिक्कत है। लेकिन नेक्स्ट कर सकते हो, आगे पीछे कर सकते हो, या फिर जिस कार में यहाँ ऑप्शन होता है आगे पीछे करने कंट्रोल करने का वो होगा, जैसे इसमें पीछे दे रखा तो इसमें यहाँ से हो जाता है। और सेम चीज भाई अगर आप स्पॉटिफाई प्ले करते हैं ना, स्पॉटिफाई में भी आप म्यूजिक को प्ले तो कर सकते हो बट इसको फॉरवर्ड या बैकवर्ड नहीं कर सकते, ऑप्शन नहीं मिलता। सेम चीज चलते हैं हम लोग यहाँ पर आईफोन के साथ। तो कार प्ले में दिखाता हूँ आपको मैं, इसके अंदर क्या है, इनका जो खुद का म्यूजिक ऐप है, इसके अंदर भी म्यूजिक को मैं क्या कर सकता हूँ, ये देखो अगर आप ध्यान से देखोगे फॉरवर्ड कर सकते हो या फिर बैकवर्ड कर सकते हो देखो, या फिर स्पॉटिफाई में जाते हो ना, स्पॉटिफाई का यूआई इसमें ज्यादा बेटर फील कराता है, और इसमें भी आप क्या कर सकते हो, म्यूजिक को हम आगे पीछे ऐसे कर सकते हैं, फॉरवर्ड कर सकते हैं, बैकवर्ड कर सकते हैं। लेकिन वाई टी म्यूजिक में इसमें भी नहीं होता। वाई टी म्यूजिक मतलब इस फीचर को सपोर्ट नहीं करता। और नेक्स्ट फीचर लेकिन यहाँ पर भाई android क्लियर विन कर जाता है। एक्चुअली ये android क्या है, ये सिर्फ अगर आप डे टू डे लाइफ में गूगल मैप यूज करते हैं तो आपको पता ही है गूगल मैप ज़्यादा बेटर है Apple वाले मैप से, और बेसिकली गूगल मैप ही ज़्यादा यूज किया जाता है इंडिया में। तो android में तो गूगल मैप मिलता ही है, आपको पता ही है, कोई दिक्कत नहीं है। वहीं पर बात करें Apple का मैप भाई बिल्कुल अच्छा नहीं है, तो, तो यहाँ पे आप गूगल मैप डाउनलोड कर सकते हैं, इसको प्रायोरिटी मोड पे कर दो तो गूगल मैप आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो। सेकंड तरीका ये है कि जो कि आप android वाले में भी नहीं कर सकते, तो अगर मैं यहाँ टाइप करके होम स्क्रीन पे जाके इस तरफ स्वाइप कर देता हूँ, ये देखो यहाँ पर आपका मैप भी साथ साथ चलेगा, कौन सा सॉन्ग प्ले हो रहा है वो भी दिखेगा। तो ये ज़्यादा बेटर है Android Auto से। हाँ, लेकिन एक चीज़ मैंने देखा है, गूगल असिस्टेंट ज़्यादा बेटर कई मामलों में रिस्पॉन्स कर जाता है, ज़्यादा एक्यूरेट कमांड लेता है कभी कभी। और गूगल असिस्टेंट भाई हिंदी में बोल लो, इंग्लिश में बोल लो, या फिर जिसकी लैंग्वेज इतनी अच्छी नहीं है इंग्लिश की, टेढ़ी मेढ़ी भी बोलता है थोड़ा, तो भी कमांड ज़्यादा बेटर ले लेता है हमारा गूगल असिस्टेंट। अब क्योंकि ये फीचर ही android का है तो ये तो android के साथ ही प्लस पॉइंट मिल जाता है। और नेक्स्ट फीचर जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है, जो कि CarPlay में मिलता है, Android Auto में सैडली नहीं मिलता। तो यहाँ देखोगे जो सेटिंग का ऑप्शन है, सेटिंग में अगर आप जाओगे एक मोड मिलता है ड्राइविंग फोकस। ये क्या करेगा, आपके अलर्ट और नोटिफिकेशन को साइलेंट कर देगा, सिर्फ इनकमिंग जो कॉल है ना उसको साइलेंस नहीं करेगा, ताकि आपको पता रहे कॉल आ रही है। और जैसा आपने देखा CarPlay में चीजें एडवांस है, iOS 16 अपडेट आ रहा है, उसके साथ चीजें और ज्यादा एड ऑन हो जाएंगी, चेंज हो जाएंगी, बेटर हो जाएगा। बट Android Auto को बहुत ज्यादा काम करने की जरूरत है इस फीचर पे, क्योंकि डे बाय डे लोग भाई ये चीजें बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस कर रहे हैं अभी की डेट में। क्योंकि एक कार खरीदने वाला बंदा उसके अंदर कॉलिंग फीचर यूज करता है, गूगल मैप यूज करता है, उसके बाद यूआई यूज करता है, उसके बाद म्यूजिक, छोटी छोटी चीजें जैसे आप फोन में क्या करते हो यूआई पे कहते हैं नहीं भाई सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस मैटर करता है। मुझे अभी तक सिर्फ और सिर्फ एक मामले में Android Auto बेटर लगता है, वो है गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट, जिस तरीके से वो समझता है हमें। कार ब्रांड्स हैं भाई, उनको भी काम करने की जरूरत हो जाती है, हर कार में एक प्राइस के ऊपर देना ही चाहिए। क्या कैसे एक्सपीरियंस मिलता है वो मैंने शेयर किया। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करना। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। चले भाई बंद कर लो। <laughs> क्या ही मजा आया वीडियो शूट करने में आज ना। फोटो ले लो एक हमारी।